नमश्कार दोस्तो दोस्तो आज मैं आपके सामने आया हूँ ताकि मैं अपनी बाते कुछ आप लोगों के सामने रख सेका उसे पहले मैं आप सभी लोगों को धन्यवाद करना जाओंगा कि आप तो ने मुझे इतना प्यार लिया इस business के अंदर ऐसा क्या खास है इसके बारे में आज कुछ निस्कस करेंगे और हम क्यूं कर रहे हैं इसके बारे में डिस्कस करेंगे कर रात को जब मैं सोच रहा था कि मुझे आप लोगों के सामने कुछ बोलना है तो मैं क्या बोलूं तो मैं इंटरनेट पे कुछ सर्च कर रहा था और जब मैं सर्च करके जब मैंने अपने रिसर्ट देखी तो सच में वो डिराने वाले रिसर्ट देखी दोस्तों 20% जो अपना यंग यूथ है वो अन है जो के बहुत ही दुख्ती ही ख़गर है कूरी इंडिया की अबादी में सड़े चार करोड़ लोग जो है बेरोगता है इसके पास कोई भी कमाई करने का साधन नहीं है आहीद इतने स्कतने का साधन है, उनके पास इतने पैसे भी नहीं है, कि वो कोई पिछलस कर सकेए, उन्हें कोई जोग नहीं दे रहा है, और इससे भी बड़ी दुख की बात ये है, कि पिछले साल, तकरीबन डेड़ लाख लोग इस बेरोजगारे के पाने, सुसाइड का टेंट रह दोस्तों, हमें इस रास्ते पर नहीं चलना है, आज ये जो मेरा मेसीज है आप लोगों के लिए, मैं आप लोगों से ये रिक्वेस्ट करता हूँ, कि अगर कोई भी परसन अनप्लोएड है, तो आप ये गलत रास्ता फिल्कुल पी चुप सुना करें, मैं आपको अपने ब सुझे के 2010 तक मेरे पास काम नहीं था, मैं सोचता था कि मैं बिजनस करूँगा, बिजनस करूँगा क्या कई, मैंने सोचा कि या बिजनस तो मेरे बस की बात नहीं रही, पर मेरा एक smart work मेरा, मेरे जिंदकी को बदर लिया, जोस्तों, जब जोब लगी, बड़ी मुश्किल स मैंने चे महिने तक दिन राज जोग की, बहुत महनत से जोग की, पर मेरा सपना बुछ वड़ था, मैं अपने देश के लिए कुछ करके दिखाना चाहता था, युगापिडी के लिए कुछ करके दिखाना जाता था, मैं कुछ ऐसा करना चाहता था, कि मैं एक example set हो सको, मैं आप लोगों के लिए एक example set हो सको, एक ऐसा idea आया हमारे mind में, मैंट वो idea था Jam Cash, Jam Cash एक ऐसा business जिसके गारण मेरी ही light नहीं बदली, लाखों लोगों की लाइफ को चैमकेश बिजनस ने चेंज लिया है दोस्तों आज के टाइम में मेक इन इंडिया और डीजिटल इंडिया का बहुत एक भूम है हर कोई चाहता है कि मैं विजिटल इंडिया है मेंकिन इंडिया के प्रोजेक्ट के रिकार्डिंग में कुछ करके दिखाऊ तो हमने भी कुछ ऐसा बनाने की कोशिश की कि डिजिटल इंडिया के साथ वो चीज इंटरेक्ट हो जाए और चैंप कैश एक ऐसा बिजनस हम लोगों ने बना दिया जो लोगों को मुफ्त में टेक्नोलोजी से जोड़कर रोजगार देने का इत्वाद दिया यहां पर किसी को पैसे नहीं लगाने की ना ही किसी तरह की कोई इन्वेस्टमेंट कर देने एक पहला ऐसा बिजनस हम लोगों ने क्रेट किया मेरी टीम ने क्रेट किया जिसके कारण से आज के समय में लाखों लोग रोजगार ने थे और हजारा लोग ऐसे हैं जो हजारा उपे महिना इस चैपके से पांट कर देने आपको लग रहा होगा कि मैं हो सकता है कि ये बाते जो कर रहा हो आपके माइंड में ना जा रही हो क्यों क्योंकि जहां पर पैसा नहीं आया वहां पर बिजनस कैसे हो सकता है पर यहां पर यह चीज सच हो यहां पर हमने वह चीश प्रूफ करके दिखा दी कि हां टेक्नोलोजी का यूज करके आप बीना पैसा लगाए भी पैसा कमा सकते हो आज के समय और वो पॉसिबल हुआ जैन कैश की बदोलत और वो पॉसिबल हुआ एडवर्टाइसमेंट की बदोलत हुआ हम बचपन से टीव क्या हमें न्यूज वालों ने या टीवी वालों ने एडवर्टाइसमेंट देखने का आज तक एक रुपया भी दिया शाहिद ने पर आज के समय में अगर आप चैमकेश 12 से जुड़ते हो रोजगार देने की गरेंटी चैमकेश रखता है आपके लिए और वो भी एडवर देता है यहां पर आपको गेम खेल रही है उसका पैसा भी एडवर्टाइसर देता है गेम आप खेलते हैं जो हमें पहरे लगता था कि यह टाइम वेस्ट हो रहा है हमारा लड़का गेम खेलता रहता सारा दिन यह टाइम वेस्ट करता रहता है पर आज के समय में वही गेम कर लोग इंकम कर रहे हैं जो स्टूडेंट्स अपनी फ्रीस नहीं बर पाते थे वो आज गेम खेलकर एप इंस्टोल करकर वीडियो देखकर अपनी फ्रीस कॉलेज की स्कूल की बर पाते हैं और वो पॉसिबल हुआ है चैप्टेंश की गरोड़ी ते मेरी बहने जो हाउसवा लाइस है और जो अपने परिवार के खर्च्छे का निकालने के लिए सोखते हैं कि मैं कुछ नब शुच back side business करूं कुछ ऐसा business करूं कुछ इस्टिक्स करूं जिससे मेरे परिवार का खर्चा असानी से मिकल जाएग। जिससे जो मेरे बच्चों की फीस है, मेरे हस्बंट पे ज्यादा बढ़न ना पड़े, वो बच्चों की फीस पड़े असानी से मैं पे कर सकूँ और मुझे किसी के सामने हाथ ना तो दोस्तों आज के समय में लाकों महिलाए हमारे इस जैंट केश के बिजनस से अर्मिंग कर अपने उपर जब हम यह देखते हैं कि आज की महिलाए इस टेक्नोलोजी के बिजनस के साथ जुड़कर इस चैंट केश बिजनस से बहुत अच्छी अपनिंग करने हैं और अपने परिवार का पिजाना है हमें गर्व होता है अपने उपर जब हम देखते हैं कि एक रिटाय नहीं रहा है बुड़ाबे के अंदर को करें तो क्या करें हमें गर्व होता है अपने उपर कि हमने उनको भी रोजगार केने की कोशिश है हमने उनको भी टेक्नोलोजी के साथ जोड़कर इंकम का सोस्ते हैं दोस्तों आप लोगों को यह जानकर बहुत खुशी होगी कि कि सिरफ इंडिया से नहीं पुरे विश्व से हैं और हमें गर्व होता है अपने उपर जब हर कौन का ने ज़्यकों को या का से हमिए घरव होते हैं अपने उपर जब भारत ही नहीं USA वाला इंकम करता है, हमेश भारत का व्यक्ती युनाइटिट इंडरम के व्यक्ती के कारण इंकम करता है, और सहीं में यही तो एक डिश्टर दिलिया है, अगर हम भारत में रहकर पूरे विश्यू को रोजगार देच सकते हैं तो हम क्यों ना करें? हम क्यों ना करें? हम इस प्लैटफोन के माध्यम से आप लोगों से अपील करते हैं कि आप सभी लोग इस मुहिम का इसाबनी हैं। दोस्तों, बच्छपन से ही मेरा ये कभी भी मकसद नहीं रहा कि मैं पैसा कम हूँ। आप लोगों के मैंने बताया कि एक साल तक जो मैंने स्ट्रगल किया, उस स्ट्रगल के पिरण में मैंने सीखा कि पैसा ही सकुछ नहीं। मेरा मकसद है सिरफ कि मैं लोगों की कुछ बिलाई कर सकूँ। कि मैं कुछ अपनी युवा पीड़ी के लिए कुछ कर सकूँ। उन लोगों के लिए कर सकूँ जिन लोगों के पास रोजगार नहीं है मैं अपनी बेहनों के लिए, अपनी माताओं के लिए कुछ ऐसा करना चाहता हूं कि उनको कुछ रोजगार का साधन मिले मैं उन यूवापीडी के लिए कुछ ऐसा करना चाहता हूं तो उन सुडेंट्स के लिए कुछ ऐसा करना चाहता हूं कि वो अपनी फीस कुछ पर सेके, उन्हें अपने पेरेंट्स से पॉकेट मनी तक ले दिना, दोस्तों इस मंच से आप लोगों से ये अप्पील करता हूं और ये रिक्वेस्ट भी करता हूं कि आप सभी लोग इस मुहीम में हमारा साथ देंगे और ये जो मुहीम हमने चलाइए बेरोजगारी को रिमॉव करनेगे, बेरोजगारी को जड़ से उखाड के फैगने की आप सभी लोग हमारा इसमे साथ देंगे और साथ इसले देंगे ताकि कोई भी व्यक्ति विरोजगारी के कारण सुसाइड ना करें आईए मिलकर एक शबत दें हमें इस भारतवर्श से और पुरे विष्ट से इस विरोजगारी को जड़ से उखाड़ कर फैक दिना है और हमारी इस मोहीम में हमारा साथ है दोस्तों आज मैं आपसे यह अपील करना चालता हूँ कि आज हम यहां से एक संकल्थ नहीं कि कोई भी स्टूड़ेंट आज के बाद पैसे की कमी के कारण अपनी स्टड़ी पीशने आ चालता हूँ आज के बाद कोई भी विरोजगार व्यक्ति पैसे की कमी के कारण सुस्ताइब ना आज हम यहां से सकते हैं कि दोस्तों अंत में मैं महिश्वर्मा आप सभी का हार्तिक अभिन्दन करता हूं और आप हार प्रकट करता हूं और आप लोगों से ये लास्ट में भी गुजारिश करता हूं कि चैमकेश का साथ आप इसी तरह से देते रहेंगे और मैं महेश्वर्मा आपका साथ इसी तरह से देते रहूंगा और ये जो बलाई का काम हम कर रहे हैं इस इंडिया का काम हम कर रहे हैं इस मुहीम को हम कभी न झाल झाल